मोटरो वन फ्यूजन फ्लस ये मोटरोला का नया स्मार्टफोन इंडिया में आज लॉंच हो चुका है और ये फोन आता है स्नैपड्रेगन सेवन थर्टी जी के साथ जो आपको सेम टुसेम पोको एक्सटू में देखने को मिलती है तो आज के इस वीडियो में इसको हम आन फेवर यहाँ पे कंपेर करेंगे पोको एक्सटू के साथ और देखते हैं कोंसा फोन यहाँ पे बेटर निकल के आता है मोटो में आपको 64 मेगाफिक्सल का मेन सेंसर देखने हो मिलता है पर इसको फेसिफाइ नहीं किया तो मुझे लगता है कि यह सैमसंग का ही सेंसर होगा उसके साथ 8 मेगाफिक्सल का वाइड एंगल 5 मेगाफिक्सल का मैक्रो और 2 MP का डेप सेंसर देखने हो मिलता है और फ्र तोड़ी बड़ी है मोटो से और दोनों भी फॉन में आपको फिसिकल फिंगर प्रिंगर्पृंट्स देखने हो मिलता है और यह फॉल स्क्रीन है मोटो में आपको 5000 mh की बैटरी देखने हो मिलती है बहुत बड़ी बैटरी है और उसको चार्ज करने के लिए 18W का चार्जर देखने हो मिलता है पर पोको एक्स्ट में आपको 4500 mh की बैटरी देखने हो मिलती है और उसको चार्ज करने के लिए 27W का फास्ट चार्जर देखन यहां में मोटो से जयाद को 220 हर्ट का डिस्प्ले रिप्रेश्टर देक्ने मिलता है जो आपको देखने को नहीं पर यहां पर बात करें प्राइजिंग की तो यहां पर लगवग देड़ हजार का डिप्रेंज है पर आपको पोको एक्स्टु में 27 वैट का फास चारज देखने हों मिलता है जो मोटो में आपको ओनली 18 वैट का चारज देखने हों मिलता है सो गाइज यहाँ पे मैं मोटो को जल्दी ही पर्चेस करूँगा और इन दोनों में से कौन सा फोन आपको अभी भी बेटर लगता है यह जोरो कमेट करना और आपको कौन कौन से वीडियो चाहे यह भी जोरो कमेट करना जहिन दोस्तों